नमस्कार दोस्तों, मैं Pandey sir Lakshya Defence Academy Morar की तरफ से आज आपका पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं बेटा आप सभी अच्छे होंगे, कॉपी में नोट कर रहे होंगे, ठीक है, और उसको याद भी कर रहे होंगे, ठीक है, याद करते जाएं। आज अपना जो अपना मौर्य साम्राज्य चल रहा था, अपन ने पिछले टर्न पे बताया था, अपन ने ये लाइन लिखवाई थी, नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद को पराजित कर चंद्रगुप्त मौर्य ने किस साम्राज्य की स्थापना करी थी? मगध साम्राज्य, है ना। महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली साम्राज्य कौन सा था? मगध साम्राज्य था। उसके पीछे रीजन आपको बताया था मैंने, है ना। खेती अच्छी होती थी वहाँ, व्यापार अच्छा होता था, तो सबसे बड़ा साम्राज्य था जी मगध साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य की शासक कौन कौन थे मौर्य साम्राज्य के? अपन जो मेन शासक पढ़ेंगे सबसे पहले पढ़ेंगे चंद्रगुप्त मौर्य, जो कि इसका संस्थापक था। फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उसका बेटा आया बिंदुसार, बिंदुसार के बाद उसका बेटा आया अशोक, और इन तीनों के बारे में ही अपन मौर्य साम्राज्य में पढ़ेंगे, बाकी के बारे में नहीं पढ़ेंगे। और मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ था जी, अपन को मालूम होना चाहिए, क्योंकि इनके इंपॉर्टेंट यही हैं शुरू के तीन, बीच के इतने इंपॉर्टेंट नहीं है जो और तीन चार शासक रहे थे, ठीक है बेटा। अपन आगे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य 322 ईसा पूर्व में 25 वर्ष की आयु में पाटलिपुत्र के सिंहासन पर बैठा था। चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य का कौन था? गुरु था। और चंद्रगुप्त के दरबार में कौन था? प्रधानमंत्री था। चाणक्य को किस और नाम से जाना जाता है? चाणक्य को अपन क्या कहते हैं? कौटिल्य और विष्णुगुप्त भी कहते हैं चाणक्य को, कौटिल्य या विष्णुगुप्त। चाणक्य के दो नाम बताए गए हैं, कौटिल्य या विष्णुगुप्त। चाणक्य को किस नाम से जाना जाता है? कौटिल्य या विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है। इसके द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी थी? चाणक्य के द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी थी? अर्थशास्त्र थी, ठीक है। यूनानी लेखक जो था प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त मौर्य को क्या कहा था? एंड्रोकटस कहा था, एंड्रोकोटस, ठीक है। इसके द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी थी? अपनी अर्थशास्त्र थी। और इसने क्या कहा था? यूनानी लेखक ने इसको क्या कहा था? एंड्रोकोटस कहा था। क्या कहा था? एंड्रोकोटस। चंद्रगुप्त ने 305 ईसा पूर्व में यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर को हराया था। किसको हराया था? सेल्यूकस निकेटर। किसको हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने? यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर, जो कि सिकंदर का कौन था? ये सेल्यूकस निकेटर के बारे में मालूम होना चाहिए, सिकंदर का सेनापति था ये। सेल्यूकस निकेटर को हराया था और उसकी पुत्री कार्नेलिया या हेलेना से क्या किया था? विवाह किया था उसने, ठीक है। मौर्य के बारे में बेटा आगे, सेल्यूकस निकेटर ने अपना राजदूत मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पहुंचाया था। किसको पहुंचाया था? मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पहुंचाया था। मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पहुंचाया था, ठीक है। मेगास्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी। मेगास्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी?
आपको मालूम होना चाहिए कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, मेगास्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी। मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी, ठीक है, जिसमें क्या बताया गया है, मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म अपनाया था? जैन धर्म अपनाया था। और चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हुई थी? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में श्रवण बेलगोला में उपवास के दौरान इसकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। बिंदुसार के बारे में देखेंगे बेटा अपन। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी बिंदुसार दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। बिंदुसार को क्या कहा जाता है? बिंदुसार को अमित्र घात भी कहते हैं। बिंदुसार को क्या कहते हैं? अमित्र घात भी कहते हैं, ठीक है। इसका अर्थ क्या होता है? शत्रुओं का नाश करने वाला, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का नाश करने वाला। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। अपने छोटे पुत्र बिंदुसार ने अशोक को तक्षशिला में हो रहे विद्रोह को जमाने के लिए पहुंचाया था, जिसमें अशोक सफल भी रहा था, ठीक है। तक्षशिला में विद्रोह हो रहा था, ठीक है, जिसमें अशोक को पहुंचाया उसने छोटे पुत्र, जिसमें अशोक सफल रहा था, उसका बड़ा पुत्र इसमें सफल नहीं रहा था। बिंदुसार की मृत्यु के बाद कौन गद्दी पर बैठेगा? अशोक। अब अशोक महान के बारे में बताएंगे अपन नेक्स्ट में। अशोक के बारे में दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में बिंदुसार की मृत्यु के बाद मगध की गद्दी पर बैठने के लिए उत्तराधिकारी युद्ध चला। कौन गद्दी पर बैठेगा इसके लिए युद्ध हुआ। करीबन चार वर्ष तक चले इस गृह युद्ध में अशोक ने अपने लगभग निन्यानवे भाइयों की हत्या की। निन्यानवे भाई मतलब सब जितने भी रिलेशन वाले थे, जो भी उसकी चाहत रखता था, उन सभी को मारकर फिर वो गद्दी पर बैठा। 269, दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक का राज्य अभिषेक हुआ, ठीक है। अशोक की माँ का नाम क्या था? सुभद्रांगी था। अशोक ने अपने राज्य अभिषेक के आठवें वर्ष लगभग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग, कलिंग के बारे में मालूम होना चाहिए, वर्तमान में कहाँ है? उड़ीसा में है। कलिंग पर आक्रमण किया। इस युद्ध में बहुत नरसंहार हुआ, बहुत लोग मारे गए, जिसके बाद अशोक का मन जरा विचलित हो गया। अशोक ने भविष्य में कभी युद्ध न करने का निर्णय लिया। यह अशोक का कैसा युद्ध था? अंतिम युद्ध था, इसलिए अशोक महान हुआ। अशोक के महान होने के पीछे रीजन यही था कि अशोक ने युद्ध न करने का निर्णय ले लिया, नहीं तो अदरवाइज शुरुआत में बहुत क्रूर शासक था वो, क्योंकि अपने जो निन्यानवे भाइयों की हत्या करेगा तो सोच सकते हैं आप, ठीक है। लेकिन बाद में युद्ध न करने का निर्णय लिया था। इसके बाद अशोक ने अपना बौद्ध धर्म अपना लिया था और बौद्ध धर्म का बहुत प्रचार भी किया है। बेटा अपन अशोक ने इसके बाद कौन सा धर्म अपना लिया था? बौद्ध धर्म अपना लिया था। अशोक ने करीबन चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया था। इसमें सांची का स्तूप प्रमुख है, जो कि कहाँ है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। अशोक के अभिलेखों के अभिलेखों की जो भाषा थी वो कैसी थी? प्राकृत थी। अशोक ने, बता दें आपको, अभिलेख के माध्यम से ही अपना प्रचार किया था। अशोक ने उत्तर प्रदेश में सारनाथ का अशोक स्तंभ बनवाया, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है। सारनाथ का अशोक स्तंभ बनवाया, यही भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है, जिसमें चार शेर एक साथ बताए गए हैं। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने बेटे महेंद्र और बेटी संघमित्रा को श्रीलंका भेजा, ठीक है। इतना आपको मौर्य साम्राज्य के बारे में मालूम होना चाहिए, कम से कम जानकारी है बेटा ये, और सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। और मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ था, ये आपको पता होना चाहिए। बेटा शुंग वंश के बारे में प्रथम सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है, प्रथम ब्राह्मण राजवंश था ये, ठीक है। कैसा राजवंश था? ब्राह्मण राजवंश था। शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे, जिसने मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या कर एक नए वंश की स्थापना की थी। इसने अपनी राजधानी क्या बनाया था? विदिशा को बनाया था। इसने बौद्ध स्तूपों को पहले तो नष्ट करवाया, लेकिन बाद में उसको गलती का एहसास हुआ तो उसने पुनः बौद्ध स्तूपों का निर्माण कराया। इसने दो अश्वमेध यज्ञ कराए थे, जिसमें पुरोहित कौन थे? पतंजलि थे। आपको ये किताबों को नाम याद रखना है, तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पतंजलि ने महाभाष्य लिखी, पाणिनि ने इनके समय में ही अष्टाध्यायी लिखी है, और मनु ने मनुस्मृति लिखी। तीनों ये इनके समय के ही हैं, शुंग वंश के समय के। और मेनांडर ने, ये भी याद रखना है, बौद्ध भिक्षुक नागसेन से बौद्ध शिक्षा ग्रहण ली थी। बौद्ध भिक्षुक थे नागसेन और मेनांडर ने उनसे बौद्ध शिक्षा ग्रहण ली थी। और शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति था, ठीक है। आ गया बेटा अपना कण्व वंश। संस्थापक कौन थे इसके? वसुदेव थे। वसुदेव ने अंतिम शुंग शासक देवभूति की हत्या कर पिचहत्तर ईसा पूर्व में कण्व वंश की स्थापना की। इस वंश का अंतिम शासक, बस प्रथम शासक और अंतिम शासक याद रखना है। अंतिम शासक सुशर्मा था, जिसकी हत्या उसके मंत्री सिमुक ने कर दी और एक नया वंश स्थापित हुआ। कौन सा? सातवाहन वंश, जो कि अपना आखिरी वंश है, सातवाहन वंश। इस वंश आगे बेटा अपना सातवाहक वंश, जिसके संस्थापक कौन थे? सिमुक थे। सात वंश वंश की राजधानी महाराष्ट्र में प्रतिष्ठान थी, ये याद रखना है। सातवाहन वंश की राजधानी के ऊपर एक बार क्वेश्चन पूछा था, प्रतिष्ठान थी जो कि महाराष्ट्र में है। और क्या याद रखना है आपको सातवाहन वंश के बारे में? याद रखना है कि इनके शासकों द्वारा कौन-कौन से सिक्के जारी किए गए थे। चांदी के सिक्के चलाए थे इन्होंने, तांबे के सिक्के चलाए थे, पोटीन मतलब खराब चांदी, बिल्कुल घटिया किस्म की चांदी के भी सिक्के चलाए थे, और सबसे इंपॉर्टेंट शीशे के सिक्के चलाए थे। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि शीशे के सिक्के किस काल में चलाए गए, तो सातवाहन वंश के काल में चलाए गए थे, सातवाहन शासकों द्वारा चलाए गए थे। ठीक है बेटा, तो आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा है, ठीक है, आपको पूरा वंश तैयार करना है, कॉपी में नोट करना है, याद करना है। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ओटी लेकर हाजिर होंगे। अगर आप ये पूरा वीडियो बेटा देख रहे हैं और अगर अच्छा लग रहा है तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों को बताएं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो अपन इसका ओटी लेकर हाजिर होंगे, कॉपी में ये सब नोट करें, याद करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही बेटा। जय हिंद, जय भारत। आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें।